हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आज मैं एक ऐसी वीडियो लेकर आई हूँ जो कि आपको बिल्कुल ज़ीरो कॉस्ट tips देने वाली है और बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होने वाली है। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, वीडियो अच्छी लगेगी तो उसको लाइक भी कीजिएगा, मेरे इंस्टाग्राम हैंडल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वहाँ पर भी मुझे फॉलो कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। तो बढ़ते हैं आज की बहुत ही अमेजिंग सी tips की तरफ।
आज के जो हैक्स मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ना, ये सालों तक चलने वाले हैं। जी हाँ, इतने अमेजिंग से हैक्स लेकर आई हूँ कि आपको बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगने वाले हैं। इसमें सबसे पहला हैक है हमारा, कोई भी खाली डिब्बा हो, जैसे कि मेरे पास ये ना बहुत ही बड़ा बॉक्स है। एक्चुअली ये मुझे बॉक्स गिफ्टेड था, बहुत सारी चीज़ें इसमें थी, पर उसके बाद ना सारी चीज़ें मिक्स होनी शुरू हो गई और बच्चों ने इसका हाल जो है चीज़ों में भर भर कर बहुत ही बुरा कर दिया था। तो मैंने ना उन्हीं का ही एक जैसे कलर बुक आती है ना, तो उसमें एक ना पार्टीशन वाला ये पेपर था और ये अच्छा पेपर लगा मुझे, मैंने ना इसको रख लिया। तो मैंने सोचा अपने बॉक्स को ना मैं इसी से ऑर्गेनाइज़ करूँगी, तो मैंने ना इसको एज इट इज़ अपने बॉक्स में रख दिया। तो आप भी ना ऐसे पार्टीशन वाले जो भी बॉक्स आते हैं ना, तो उनका गत्ता निकाल सकते हैं। उसके बाद अपने organization वाली चीज़ों के लिए उसको यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि पार्टीशन मेन होती है, क्योंकि सारी चीज़ें ना बिखर जाती हैं, यहाँ वहाँ फैल जाती है और ढूँढने में हमें बहुत ही ज़्यादा टाइम लगता है। तो उसके लिए आप इसको ना यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग सा हैक है, आप भी ऐसा ही किया कीजिए ताकि आपको ना अलग से पार्टीशन के लिए कोई भी बॉक्स बनाने की ज़रूरत ना पड़े। तो यहाँ पर मैंने ना इसको बंद करके रख दिया है और बच्चों ने इसके ऊपर बहुत सारी पेंटिंग भी की थी जिसको मुझे साफ़ भी करना पड़ा। तो उम्मीद है आपको ये छोटा सा हैक पसंद आया होगा और पसंद आया तो मुझे ज़रूर बताइएगा। तो ऐसे ही हमारे घर में जैसे कर्टेन्स होते हैं, तो कर्टेन्स कैसे होने चाहिए जो कि ना फ्लोर पर टच ना करें। जी हाँ, जो कर्टेन्स ना फ्लोर को टच करते हैं वो ज़्यादा गंदे हो जाते हैं और नीचे से ना थोड़े से ना फटने शुरू हो जाते हैं, क्योंकि टाइम जैसे बीतता है और हम कर्टेन्स जो हैं तीन चार साल के लिए तो एटलीस्ट लगाते ही हैं। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, एक तो कर्टेन को ना बंद करने के लिए ताकि वो प्रॉपर खुले नहीं, अंदर बाहर जो हवा आती जाती जाए, तो उसके लिए ना आप इसमें डबल टेप का यूज़ कर सकते हैं। और इतनी ज़्यादा ये डबल टेप इफ़ेक्टिव होती है ना, छूटने पर भी ना आसानी से नहीं छूटती, ये निकल जाती है, तो थोड़ा सा ज़ोर लगाना पड़ता है। इससे ना जो हमारा फ्लोर लेंथ है कर्टेन वो बिल्कुल नहीं टच कर पाता और सेकंड इकट्ठा भी रहता है, हमें अलग से कोई चीज़ में इसमें चीज़ें ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। उम्मीद है आपको टिप अच्छे लग रहे होंगे। ऐसे ही बढ़ते हैं हमारे अगले टिप की तरफ। तो हमारे घर में जब भी आ, समर सीज़न आता है ना, तो हमें बॉटल्स को चेंज कर लेना चाहिए। जी हाँ, और हमें कौन सी बॉटल यूज़ करनी चाहिए, बी पी ए फ्री बॉटल्स को यूज़ करना चाहिए। तो कोई ये स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, घर के लिए बॉटल्स ली थी तो आपके साथ सोचा इसकी सफाई भी शेयर करती हूँ।
और जो बॉटल्स होती हैं ना, हमें कैसे लेनी चाहिए, बीपीए फ्री जो है बॉटल्स लेनी चाहिए, तो मैंने सोचा आपके साथ ये बात भी शेयर कर लेती हूँ। तो इसके ऊपर बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो मुझे इफ़ेक्टिव भी लगी और बहुत ज़्यादा जो है खर्चीली भी नहीं थी। बहुत ही कम बजट में मुझे ये बॉटल्स मिल गई हैं और आप भी जो है बॉटल्स को यूज़ कीजिए। और यूज़ करने से पहले इसका मैं एक बहुत ही बढ़िया सा हैक लेकर आई हूँ। सबसे पहले तो ना हम ढक्कन को खोल लेते हैं और ये छः की पैकेजिंग मुझे बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगी। और उसके बाद अब हम क्या करेंगे ना, बॉटल्स को साफ़ करने का प्रोसेस शुरू करते हैं। तो ऐसे ही डायरेक्ट हमें जो है बॉटल्स का यूज़ नहीं करना चाहिए। इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, सबसे पहले तो इसमें ना हल्का सा विनेगर सारी बॉटल्स में डाल देंगे। इससे ना जो भी प्लास्टिक की स्मेल होगी या वैसे कोई स्मेल है ना, वो सारी चली जाएगी। तो थोड़ी थोड़ी ना इसमें एक से दो चम्मच सारी बॉटल्स में ना आप डाल कर रख दीजिए। इससे क्या होगा ना कि जब तक आप जो है पानी गर्म करेंगे तब तक ना विनेगर अपना काम बॉटल्स में कर देगा। अगर आपके पास इतना भी टाइम नहीं है ना तो इसको गर्म पानी में अच्छे से ना विम लिक्विड डालकर ना धो लीजिए या फिर गर्म पानी में ही थोड़ा सा विनेगर डालकर धो लीजिए। और अगर आप इसको पूरी रात के लिए गर्म पानी में भिगो कर रखेंगे ना तब भी आपको ना बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलने वाले हैं। पर विनेगर से जो है इसका जो सफाई बहुत ही ज़्यादा जो है डीपली हो जाती है, जो भी बैक्टीरिया वगैरह होते हैं ना इसको बनाने के टाइम पर वो सारे रिड्यूस हो जाते हैं। तो ढक्कन लगा कर ना हल्का सा शेक कर लेंगे बोतल को, विनेगर सारी साइड चला जाएगा। तो साइड बाय साइड ना मैंने पानी जो है एक बड़े से पतीले में भरकर जो है गर्म करना रखा हुआ है, तो आप उस हिसाब से इसमें कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको ना पानी को निकाल लेती हूँ और ये गर्म पानी है, इतना भी गर्म नहीं है कि आपकी उंगली डिपना हो और पर ये गर्म पानी है। उसके बाद ना मैं इसमें डाल दूँगी विनेगर और थोड़ा सा यहाँ पर मैं बेकिंग सोडा भी ऐड कर देती हूँ। तो एक चम्मच के हिसाब से यहाँ पर ना एक डेढ़ चम्मच के हिसाब से बेकिंग सोडा यहाँ पर ऐड कर देंगे। और अब हम क्या करेंगे ना, इसमें जो विनेगर था ना वो डालते जाएंगे और अच्छे से ना आप इसको बाहर अंदर से ना डुबो कर अच्छे से इसको धो लीजिए। तो ऐसे ही सारी बॉटल्स को ना हम ऐसे ही धो लेंगे ये पानी से, गर्म पानी से, क्योंकि विनेगर हमने ऑलरेडी इसके अंदर डाला हुआ था तो उसके लिए ना हमें बहुत ज़्यादा जो है डीपली इसको ज़्यादा देर भरने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे ही हम ना सारी बॉटल्स में करेंगे। और उसके बाद मैंने क्या किया है, सारे ढक्कन को तो बीच में ही रख दिया है और अच्छे से ना शेक कर लेंगे बेकिंग सोडा और ये सारी चीज़ों को। तो यहाँ पर मैंने ना नॉर्मल पानी से फिर गर्म पानी से ना इसको थोड़े से गर्म पानी से फिर से अलग से धोया और उसके बाद ठंडे पानी से धोकर ना इसको सुखाने के लिए रख दिया। और अब ये ना बिल्कुल जो है प्रॉपर क्लीन हो चुकी हैं, आप इसको जो है फ्रीज़र में रख सकते हैं। उम्मीद है ये tips आपको अच्छी लग रही होंगी और अच्छी लग रही हैं तो मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा। अगली टिप भी हमारी उतनी ही स्पेशल है। एक तो जब हम ना रात में बर्तन को धोकर सोते हैं तो सुबह उठने के बाद ना एक फ्रेशनेस सी आ जाती है।
पर ना कई बार ऐसा होता है कि अगर हमारी किचन में स्पेस कम हो तो उसके लिए क्या कर सकते हैं आप जो ताकि पानी की भी वेस्टेज ज़्यादा ना हो। दो सिंक्स तो आजकल सभी के घर में होती है तो आप क्या कीजिए ना, एक सिंक में बर्तन रख लीजिए जैसे कि मैंने रखे हैं। क्योंकि किचन छोटी होने की वजह से ना जो हम बकेट में रखते हैं ना बर्तन, वो रखे नहीं जाते कई बार तो उसके लिए मैं हैक ये यूज़ करती हूँ। सबसे पहले तो ना मैं सिंक को अच्छे से जो है ना मांज लेती हूँ किसी भी चीज़ से आप स्क्रबर से अच्छे से साफ़ कर लीजिए और साइडों में जो टैप है उसको भी अच्छे से साफ़ कर लीजिए। उसके बाद ना एक छोटी सी कटोरी बीच में रख दीजिए। छोटी सी कटोरी बीच में रखने के कारण जो हमारी पुरानी सिंक्स होती हैं ना, उसमें जो है लॉक्ड वाला सिस्टम नहीं होता। अगर आपके घर में है तो बहुत अच्छी बात है। इससे क्या होगा ना, जो पानी है ना वो सिंक में खड़ा रहेगा और अगर नहीं है तो आप ये मेरे वाला नुस्खा ज़रूर आजमा कर देखिएगा, आपको पसंद आएगा। इससे क्या करेंगे ना, आप इससे पानी भर लीजिए सिंक में जितना चाहिए और जो बर्तन है ना उसको मांज कर ना साइड में रखते जाइए। तो इससे पानी की वेस्टेज भी नहीं होगी। सेकंड, आप बर्तन ना किचन की सिंक में रख सकते हैं। उम्मीद है आपको हैक्स अच्छे लग रहे हैं और ये किचन वाला हैक मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। अगली टिप हमारी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है क्योंकि जब भी हमें ना चादर बिछानी होती है स्पेशली बेड पर और जो बच्चे होते हैं ना उसको निकालने में एक मिनट नहीं लगाते। तो आज मैं ना एक ऐसा हैक बताऊँगी जिससे जो बच्चे हैं ना बहुत तेज़ी से भी खींचेंगे ना तो चादर बिल्कुल बाहर नहीं आएगी। तो इसके लिए बहुत ही बढ़िया सा हैक लेकर आई हूँ। सबसे पहले तो ना आप नाप कर सारों, चारों साइड से ना चादर को बिछा लीजिए। सारी साइड ना इक्वल होनी चाहिए क्योंकि ये जो नुस्खा है ना तभी अप्लाई होगा जब चारों साइड ना चारों कोने इक्वल होंगे। और अगर एक कोना ज़्यादा एक कोना कम रह गया ना तो उस वजह से ना दूसरी साइड ना बाहर आती जाएगी। इसका एक जो क्यों मैं ऐसा कह रही हूँ ना क्योंकि हमें लगानी है नोट, चारों साइड पे नोट लगानी है। अगर चारों साइड इक्वल होंगी ना तो नोट लगाने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी और कोई भी ना जो है अगर खींचने की वजह से ना वो नोट नहीं निकलेगी। तो चारों साइड इक्वल करने के बाद ना नोट लगा लीजिए और उसके बाद गद्दे के नीचे इसको फोल्ड करके अच्छे से रख दीजिए। इसे नोट बिल्कुल नहीं लगेगी। ऐसे ही चारों कोनों पर आपको करना है और जो नोट है ना वो थोड़ी सी टाइट लगानी है और ऐसे देखना है कि ना अगर गद्दे आपके ज़्यादा ऊँचे नहीं हैं तो आप ना नोट थोड़ी सी मोटी लगा सकते हैं। जी हाँ, अगर पतले गद्दे हैं ना तो ईज़िली बाहर आ जाएगी। तो ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप है। उम्मीद है आपको आज की सारी tips अच्छी लगी होंगी। तो ये देखिए बिल्कुल हमारा जो बेड बिछा है ना बहुत ही जो चादर है बहुत ही बढ़िया बिछी है। उम्मीद है आपको टिप अच्छी लग रही होगी। अब ये जो लास्ट टिप है ना, आप कहेंगे कि मैंने गंदा सा बर्तन क्यों आगे रख दिया। गंदा सा नहीं है, इसमें हल्दी लग लग के या ज़्यादा इसमें जो है यूज़ करने की वजह से ना कोई ना कोई ऐसा घर में बर्तन होता है जो कि फेंकने की कगार पर होता है। तो मैंने इसको फेंका नहीं है। मैं इसको क्या करती हूँ, अगर घर में अगर आप जो है अपनी किचन में डस्टबिन नहीं रखना चाहते हैं तो एज़ अ इसमें छोटी छोटी चीज़ें जैसे काटते हुए छिलके हो जाते हैं ना तो इसमें आप भर कर रख सकते हैं। इससे क्या होगा ना कि जो भी छिलके होंगे आप ऐसे ही लिफाफा निकाल कर ना अपने डस्टबिन में बाहर फेंक सकते हैं। तो मुझे बताइए आज की सारी tips में से आपकी फेवरेट वाली टिप कौन सी है। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.